अक्टूबर में खुदरा महंगाई दर के आंकड़े सरकार को थोड़ी राहत दे सकते हैं। अक्टूबर में खुदरा महंगाई दर तीन महीने के निचले स्तर छह दशमलव सात सात फीसद पर आ गई है। सितंबर में यह आंकड़ा सात दशमलव चार चार फीसद का था। हालांकि अभी भी ये RBI का जो अपर बैंड है, ऊपरी लिमिट है छह परसेंट की, उससे ऊपर है और ये लगातार 10वां महीना है जब खुदरा महंगाई छह परसेंट से ऊपर बनी हुई है। महंगाई में कमी की प्रमुख वजह खाद्य महंगाई में आई गिरावट को माना जा रहा है। ये सितंबर के दौरान आठ दशमलव छः शून्य फीसद से घटकर सात दशमलव शून्य एक फीसद रह गई है। सर, क्या खाद्य महंगाई वाकई कम हुई है?
खाद्य महंगाई को लेकर महंगाई के स्तर से जो दोनों आंकड़े आए, थोक महंगाई और खुदरा महंगाई के, थोक महंगाई के आंकड़ों पर कल हमने चर्चा की थी, वो दोनों रिजर्व बैंक और सरकार के लिए राहत देने वाले हैं और शायद अर्थव्यवस्था पर कुछ दबाव कम करेंगे। लेकिन महंगाई के आंकड़ों को जब हम भीतर से खोल कर देखते हैं तो अभी वहाँ कई सारे ऐसे प्रेशर पॉइंट्स या दबाव दिखते हैं जिन्हें समझना ज़रूरी है और जहाँ से शायद रिजर्व बैंक महंगाई को आगे ढील देने के लिए या अपनी नीतियों को अपनी, अपनी ब्याज दर बढ़ाने की नीति को वापस लेने या रोकने से पहले पुनर्विचार करेगा। जैसे खाद्य महंगाई जो कि सुर्खियों में और माना जा रहा है कि भारत में खाद्य महंगाई कम हुई है, पर ओवरऑल अगर खाद्य महंगाई के भीतर आप देखें शुभम, तो जो अनाज की इन्फ्लेशन, जो सीरियल की इन्फ्लेशन है, वो पाँच परसेंट से ऊपर बनी हुई है लगातार मार्च 2022 से और पिछले दो महीने से डबल डिजिट में है। यानी भारत के पूरे खाद्य बास्केट में जो अनाज हैं, गेहूं और चावल, इनकी महंगाई जो आमतौर पर भारत की खाद्य महंगाई का बड़ा हिस्सा कभी नहीं बनी रहती थी, क्योंकि भारत की अब में खाद्य महंगाई लाने वाले जो प्रमुख कारक हुआ करते थे उसमें खाद्य तेल होता था और खाद्य तेल महंगाई के की बास्केट से बाहर है। अनाज, दोनों प्रमुख अनाज गेहूं और चावल दबाव बनाए हुए हैं और इनका असर हमें, क्योंकि वो फसलों से से प्रभावित होने वाली चीज़ें हैं, इसलिए जब तक रबी की फसल नहीं आ जाती, खरीफ की पूरी फसल बाजार में नहीं आ जाती और उसकी खरीद नहीं हो जाती, अनाज की कीमतों पर दबाव लगातार बना रहेगा, ये हमें दिखाई दे रहा है। इसके साथ कुछ और ऐसी खबरें हैं जो अनाज की महंगाई को सपोर्ट करती हैं, जैसे भारत में मैं एफ सी आई के पास अनाज का भंडार पाँच साल के न्यूनतम स्तर पर पहुँच जाना, एफ सी आई के पास बाजार में दखल देने के लिए या बाजार में कीमतें कम करने के लिए अनाज छोड़ने की क्षमता न होना, ये सारी चीज़ें फूड बास्केट को महंगी महंगी कर रही हैं। दूसरी जो अच्छी खबर इसके विपरीत है वो ये कि भारत में पहली बार लंबे समय के बाद लगभग उनतीस महीने के न्यूनतम स्तर पर है सर्विसेज की इन्फ्लेशन, सेवाओं की महंगाई, जिसमें हमने लगातार बड़ी बढ़ोतरी देखी थी पिछले दो तीन साल से सेवाओं की इन्फ्लेशन में। सर्विसेज की इन्फ्लेशन उनतीस महीने के न्यूनतम स्तर पर है। पर इसका एक फ्लिप साइड भी है, सर्विसेज सेक्टर में इन्फ्लेशन कम होना डिमांड कम होने का सबूत भी है, मांग कम होने का सबूत भी है, यानी कि बहुत सारी सेवाओं की मांग हमें बढ़ती नहीं दिख रही है, जिसका कुछ आंकड़ा हम जो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स आता है उसमें दिखता है और ब्रॉडर इकोनॉमी के जब आंकड़े आते हैं तो उसमें दिखाई देता है कि सर्विसेज सेक्टर में स्लो डाउन दिख रहा है और इसलिए सेवाओं की मांग कम हो रही। सेवाओं की मांग शुभम इस बात का भी संकेत होती है क्योंकि सेवाएं उद्योगों को सपोर्ट करती हैं तो उद्योगों की तरफ से मांग कम होती है तो सर्विसेज की डिमांड भी कम होती है, लेकिन वहां डिमांड कम होने का संकेत है और महंगाई भी कम होने का संकेत है। लेकिन कोर इन्फ्लेशन अभी भी छह फीसदी के आसपास बनी हुई है, जो सबसे जिद्दी महंगाई है जिससे रिजर्व बैंक बराबर जूझता रहता है कोर इन्फ्लेशन, जिसमें से आप ईंधन को और खाने पीने की महंगाई को अलग कर दें तो वो महंगाई छह फीसदी के आसपास बनी हुई है।
बनी हुई
अब जो पर्सपेक्टिव मिल रहे हैं उस हिसाब से दो तरीके के आकलन मिल रहे हैं कि अगर महंगाई में कोई बड़ा रिबाउंड नहीं आता, खाद्य महंगाई का दबाव अभी बना है, इसमें यह दबाव आने वाले समय में अगर बढ़ता नहीं बढ़ता है तो भारत की महंगाई फिर भी रिजर्व बैंक के का जो सहनीय स्तर है उससे ऊपर ही रहेगी। इस पूरे साल की अगली तिमाही के दौरान साढ़े छः से छः से छः दशमलव सात फीसदी के आसपास रहने की संभावना दिखाई दे रही है। यहाँ एक, एक कैवियट है और वो कैवियट कच्चे तेल की कीमतों को लेकर या पूरी दुनिया में, में कमोडिटीज़ की कीमतों में बढ़ोतरी को लेकर बन, बनता दिख रहा है। अगर कमोडिटीज़ की कीमतें बढ़ती हैं तो हमें वापस फिर उस चक्र में लौटने की संभावना दिखाई देगी। पर एक और महत्वपूर्ण संकेत है जिसे अभी हम स्पष्ट रूप से इन आंकड़ों को पढ़ के नहीं कह सकते, इसके बाद हमें कुछ और आंकड़े देखने होंगे। ये महंगाई किसी न किसी तरह से बाजार में डिमांड टूटने का संकेत भी दे रही है। ये जो गिरावट हमें दिख रही है महंगाई में, इसमें बहुत सारे ऐसे सेक्टर हैं जो डिमांड को सपोर्ट करते हैं, जो मांग को सपोर्ट करते हैं, जो नई मांग को सपोर्ट करते हैं, वहाँ मांग घटने के संकेत भी हमें दिख रहे हैं और ये शायद अर्थव्यवस्था के लिए के लिए उतनी अच्छी खबर नहीं होने वाली है।
सर, महंगाई कम हो गई, टारगेट यही था कि महंगाई कम हो, अब छः परसेंट से थोड़ी ऊपर है, थोक महंगाई में भी कमी आई थी। क्या RBI आने वाले दिनों में आपको लगता है कर्ज में बढ़ोतरी को कुछ धीमा कर सकता है?
शुभम, केंद्रीय बैंक आमतौर पर पर इतनी आसानी से महंगाई के कम होने के तर्क को स्वीकार नहीं करते हैं। हालांकि केंद्रीय rbi governor ने दो दिन पहले कहा था कि इस महीने की महंगाई के आंकड़े में भारत की महंगाई दर सात फीसदी से नीचे होगी, लेकिन अभी भी पहली चीज़ तो ये कि रिजर्व बैंक का जो रेंज है दो से से छः फीसदी का, उससे बहुत ऊपर है। लक्ष्य तो रिजर्व बैंक का का चार फीसदी पर लाने का है। बेसिकली भारत में महंगाई की दर चार से पाँच फीसदी हो तभी वो सहनीय ढंग से अर्थव्यवस्था को मदद दे सकती, तो अभी तो हम उससे बाहर सात फीसदी के करीब खड़े हुए हैं। और दूसरी चीज़ ये कि अभी रिजर्व बैंक फिलहाल अपनी अगली मौद्रिक समीक्षा बैठक में तीस से पचास बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी जरूर करेगा।
बढ़ोतरी करेगा।
हाँ, उसके बाद शायद डेटा के आधार पर, आंकड़ों के आधार पर ब्याज दरों में बढ़ोतरी की रफ्तार को थोड़ा धीमा किया जा सकता है या रोका जा सकता है, क्योंकि रिजर्व बैंक का जो लॉन्ग टर्म टारगेट है महंगाई को लेकर और ब्याज दरों में बढ़ोतरी को लेकर, महंगाई की दर को छः फीसदी से नीचे लाना और रेपो रेट छः से सवा छः फीसदी, साढ़े छः फीसदी के आसपास पहुंचने की, की का जो लक्ष्य है, इसकी तरफ बढ़ते हुए एक ब्याज दरों में एक और बढ़ोतरी हमें दिसंबर में दिखाई देगी। अब वो पूरी 50 बेसिस पॉइंट होती है या RBI उसे 30 से 35 बेसिस पॉइंट प्रतिशत अंक के आसपास रखता है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन अब ये महंगाई पर कमी शायद दिसंबर में भी हमें थोड़ी मदद करेगी। दिसंबर की दिसंबर की महंगाई के आंकड़े में भी पर भी थोड़ा सा दबाव रहने की संभावना है।